नमस्कार में हूँ सुदफखान आप देख रहे हैं News21 TV आए देखते हैं ये खास ख़बर GDVM पबने स्कूल के प्रिंसिपल अनिल कुमार सर्मा ने कहा कि इस शिख्षा इस अफल जिवन जियने का मंत्र है और शिख्षा ये हमें जिवन जियने का सलिका सिखाती है और हमें अच्छे और बुरे का इसास कराती है लेकिन उन्होंने कहा कि शिख्षा पर सरकार के साथ साथ हम सभी को काम करने की जरूरत है और विदेशी सिख्षा की तरफ न भागते हुए हम अपने देश की संसकर्थी को बढ़ावा देना चाहिए और आज के इस यूग में सबसे दुखत बात लिया है कि आज गुरू और सिख्षे के बीच वो भावना नहीं रही जो एक दूसरे के परती पुराने समय में रहा करती थी मैं अनिल कुमार सर्मा फ्रॉम धतीर जी दिवियं पाविश्पूर धतीर सर सिक्षा के स्थर को कैसे सुधारा दा सकता है इस तंदर में आप अपने विचार दीजिए सिक्षा के स्थर को उच्षा बनाने के लिए टीचर स्टाप मेंबर्स हमारा समाज और अध्यावर जब सभी साथ रहेंगे तो हम सिक्षा के स्थर को उच्षा बनाने के लिए हमें पेरेंट्स का भी साथ चाहिए जिससे कि हम बच्चों को अच्छी पिलकार से क्या समाज? नैतिक मुल्य में गिरावट के लिए हमारा जाद रेस्वन सिवर हम समाज को देते हैं क्योंकि जो बच्चा समाज में जास जैसा सीखता है उसी परकार से वो अपना वातरण तयार करता है स्कूल के अंदर उसको बहुत अच्छी सिख्चा दी जाती है हर स्कूल के अंदर लेकिन समाज में जाकर के वो उसी परकार से उसी ढंग में रंग जाता है और उसी लेंग्रेज को बोलना चालू कर देता है सर योन सिक्षा को क्या पार्टे करम में सामिल करना चाहिए अगर हाँ तो किस क्लास अगर नहीं तो क्यों योन सिक्षा को पार्टे करम में जरूर सामिल करना चाहिए जिससे कि हमारे बच्चों को इसके इमारे में पूरा ज्यान मिल सके और ज्यान मिलने के बाद में वो ऐसा अपराद ना करें सर आज प्राइवेट स्कूलों पर फीस वसूलने का मनमानी का अरोप लगतार कहा जाता है कि सिक्षा के एक वेबशाय बना दिया है आप कहां तक इस बात से सहमत हैं प्राइवेट स्कूलों को अपने फीस मनमानी से बिलकुल नहीं बढ़ानी चाहिए क्योंकि इसमें गरी बच्चे भी पढ़ते हैं अमीर बच्चे भी पढ़ते हैं सबके लिए सिक्षा का एक अधिकार है और फीस कम ही लेनी चाहिए